हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है आज मैं आप सभी को कद्दू का राहिता बनाना बताऊंगी यह देखे फ्रेंड्स कद्दू को मैं छील लूँगी ऐसे कद्दू को इस तरीके से महीन महीन काट लिये है राहिता बनाने के लिए इसे हम वॉयल करना है और यह धरा मिर्च और यह आदी इसमें डाल देना है वॉयल करना है इसके बाद हमें यह सरसो हलका गर्म करके पाउडर बना लियूं में और यह जीरा पाउडर है और यह काला नमक है यह दही है इसमें में मिलाना है यह धीके फ्रेंड्स यह मेह ना है अधी डाल देना इसने पाणी करना है यह देखे फ्रेंट्स इसे अच्छे से हमें बॉयल कर लेना है रास तोल में करके धब कर यह देखे फ्रेंट्स तरीके से कज़दु को हमें सिजहा लेना है रायता बनाने के लिए यह देखे फ्रेंट्स यह कद्दु में जो सिजहाई थी ठंडा हो गया है इसमें मसाले को डालना है यह भूना हुआ सर्सो पाउडर है यह यह भूना हुआ जीरा पाउडर यह कारन नमक हमें इसमें स्वाद अनुसार डालना है यह दही को हमें डाल देना है हमारा रायता बनकर तयार हो जाए यह देखे फ्रेंट्स तरीके से हमें सभी को मिला देना है बहुत ही टेस्टी लगता है यह कद्दू का रायता इस तरीके से बनाने पर आप लोग भी इस तरीके से बनाएं यह देखे फ्रेंट्स अच्छे से मैं दही को मसाले को मिला दी हूं यह देखे फ्रेंट्स हमारा कद्दू का रायता बहुत ही टेस्टी बना है मैं कर दो ड्रेंट्स अच्छे